Hello and welcome to Leaf Bud and Petal. आज मैं अपने Haworthia Limifolia के जितने भी छोटे-छोटे कंटेनर्स में अलग-अलग मैंने प्लांट्स लगा रखे हैं, उन सबको मैं एक साथ लगाने वाली हूँ इस पॉट में। देखिए करीब चार साढ़े चार इंच का पॉट है सीमेंट का और इसकी लेयर थोड़ी मोटी है, तो इतनी ज़्यादा जो गर्मियों का टाइम चल रहा है कि सारी जो मिट्टी है वो गर्म हो जाती है प्लास्टिक के पॉट में, तो मैं इसलिए इसमें शिफ्ट कर रही हूँ इसको। और इसको हीट होने में भी काफ़ी टाइम लगेगा। वैसे भी मैं थोड़ा इसको ऐसी जगह पे रखने वाली हूँ जहाँ पे इतना धूप ना आए, शेड रहे। ये देखिए एक मेरा जो इसमें पॉट लगा हुआ था ये काफ़ी बड़ा हो गया ऊपर की तरफ और नीचे से सारी रूट्स इसकी जो मिट्टी से टच जिनका हट गया था वो सूख गई हैं और दो तीन रूट्स के भरोसे ये पूरा प्लांट इस पॉट में लगा हुआ है। तो इसको भी मैं निकाल के और इसमें ही लगाने वाली हूँ। तो ये देखिए ये मैंने निकाला और ये जो छोटे-छोटे इसके साइड में जो प्लांट्स निकले हुए थे, तो ये देखिए कैसे नए प्लांट्स कैसे निकलते हैं। आप इसको देखिए, ये मे, मेरा मदर प्लांट है मेन, और ये जो छोटे-छोटे इसके प्लांटलेट्स निकले हुए हैं, तो ये लंबी सी ऐसे स्ट्रिंग से निकलती है। एक्चुअली ये रूट से ही निकलते हैं, जो इनके नीचे रूट बनते हैं ना प्लांट के बेस पे, उनका ही एक सिरा बाहर की तरफ निकलता है मिट्टी की तरफ, और वहाँ पे फिर ये प्लांट नए प्लांट बनते हैं। तो ये देखिए इतने सारे ये छोटे-छोटे से प्लांट हैं जो सब रूट से अटैच्ड है, मदर प्लांट की रूट से अटैच्ड है। मतलब इसकी रूट पहले लंबी होती है और लंबी होके ऊपर की तरफ जाती है और वहाँ से वो नए प्लांट्स निकालते हैं। इस सारे मैंने ये निकाल देनी है जितनी भी रूट्स हैं, इसकी लीव्स हैं नीचे की तरफ से जो सूख रही हैं, हल्की सी कलर चेंज हो रहा है। और वो इसलिए क्योंकि ये बिल्कुल ऊपर की तरफ टंगा हुआ था एक तरह से पॉट के ऊपर और बिल्कुल कांटेक्ट इसका मिट्टी से हट गया था। तो अभी मैं इसको अच्छे से फिर से दोबारा मिट्टी डाल के और फिर उसमें लगा दूँगी। और ये देखिए एक छोटे से प्लास्टिक के इसमें भी पॉट में मैंने लगाया हुआ था, तो इसकी भी हालत थोड़ी सी कम ठीक है। ये पत्तियों से भी ग्रो कर जाता है, तो पत्तियां भी मैं इकट्ठी कर रही हूँ और उनको भी मैं इसमें लगाऊंगी। थोड़ा टाइम लगता है बट पत्तियों से भी इसमें प्लांट्स बन जाते हैं। तो ये देखिए एक और मेरा ये पॉट है, इसमें भी आ, कई सारे निकल आए थे साइड से, तो ये मैं इसमें रहने दूँगी। ये एक और इसमें मैंने लगा रखा था, तो ये देखिए इसकी रूट्स बहुत नीचे नहीं जाती हैं। तो जब भी आप पॉट सेलेक्ट करें तो ज़रूरी नहीं है कि आप बहुत डीप पॉट ले रहे हैं, शैलो पॉट चलेगा इसके लिए। तो इसको भी मैं इसमें ही लगाऊंगी, जो मदर प्लांट है उसको भी और जो इसका छोटा प्लांट था वो भी। तो इसमें देखिए मैंने फ्रेश मिट्टी थोड़ी डाल ली है और इसको मैं इधर लगाने वाली हूँ अपने पुराने वाले पॉट में ही, क्योंकि ये इसमें बहुत सुंदर लगता है इस वाले पॉट में ना, तो मैं इसमें ही इसको लगा रही हूँ। देखिए सिर्फ दो रूट्स हैं, लेकिन जब इस प्लांट इसमें ये प्लांट एडजस्ट हो जाएगा तो नए रूट्स भी बना लेगा और साइड से इसके ऑफस्प्रिंग्स भी आ जाएंगे छोटे-छोटे। तो ये जो प्लांट होता है ना Haworthia का, एक तो बहुत हार्डी प्लांट होता है। हमारे जो एनसीआर रीजन या जो वेस्टर्न यूपी का रीजन है, यहाँ पे ये प्लांट इतनी गर्मी में भी बहुत अच्छे से सर्वाइव करता है। मोस्टली succulents के साथ प्रॉब्लम होती है कि गर्मियों में उनका सर्वाइवल बहुत मुश्किल हो जाता है, लेकिन Haworthia इतना हार्डी प्लांट है कि मेरा फेवरेट प्लांट है succulents में, क्योंकि ये बहुत हार्डी प्लांट है। आप कैसे भी रखें ये चल जाता है। ये देखिए, एक ये मैंने जो मिट्टी का गमला एक जो लेके आई थी मैं, पेंट करके बनाया था मैंने बहुत एक डेढ़ साल पहले दिवाली के टाइम पे, तो वो मैंने शेयर भी की थी ये वाली वीडियो जब पेंट कर रही थी मैं, उसमें मैंने ये लगाया हुआ था और धूप में ये प्लांट पड़ा रहता है पूरे टाइम। इसकी वजह से देखिए इसका कलर चेंज हो गया है और शेप भी थोड़ा रोजेट शेप थोड़ा ज़्यादा मतलब घना सा है और श्रंकन है इसकी सारी लीव्स। तो ये नई वैरायटी नहीं है, बिल्कुल इसी का प्लांट है ये। ये थोड़ा अलग हो गया, उसको भी मैं अभी इसी में लगाने वाली हूँ क्योंकि उसका पॉट आप देख रहे होंगे बिल्कुल भी ख़राब हो गया था। तो इन सबसे मिट्टी अच्छे से हटा लेनी है। और इसके साथ जो Haworthia के साथ केयर रखने वाली बात ये होती है कि आप ओवर वाटरिंग ना करें, पहली चीज़। और दूसरी चीज़, जब भी आप पानी डालें तो पानी कभी भी Haworthia के पत्तियों में नहीं रुकना चाहिए। आप कोशिश करें कि रूट्स में पानी डालें। अगर आपको लग रहा है कि कुछ गंदगी हो गई है, उस पर पानी से हटाना है, तो आप बेशक स्प्रे से यूज करें और इस तरह से करें कि वो पानी वहाँ रुके ना, ज़्यादा देर ना रुके और ड्राई हो जाए। मतलब अगर आप ज़्यादा पानी उनकी पत्तियों में रुकेगा तो रॉट होने लग जाते हैं और पौधे मर जाते हैं। तो आपको वेल ड्रेन्ड सॉइल रखना है और इसको पानी का ध्यान रखना है कि ओवर वाटरिंग नहीं करनी है और पत्तियों में पानी नहीं डालना है। और बाकी रही बात कि आप इनको इंडोर रखना है या आउटडोर रखना है, तो जिन जिन पॉट प्लांट्स को आप देख रहे हैं जो सेरेमिक में लगे हुए हैं, इनको मैंने इंडोर रखा हुआ था। और वो मिट्टी वाला जो पॉट दिखाया मैंने, जो आपको बीच में ये दिख रहा है ट्विस्टेड सा, अलग सा शेप हो गया, लग रहा है अलग ही है वैरायटी ये, तो इसको मैंने बिल्कुल धूप में लग, रखा हुआ था और पाँच से छः घंटे की धूप इस पर डायरेक्ट पड़ती है। तो इसका शेप भी देखिए चेंज हो गया, बिल्कुल रोजेट शेप का और ट्विस्टेड सा हो गया है, अलग ही लग रहा है ये बिल्कुल। तो इसको आप कहीं भी रख सकते हैं, बहुत ही वर्सेटाइल प्लांट है। आप इसको घर के अंदर रख सकते हैं, आप इसको बाहर रख सकते हैं। घर के अंदर रखने का ये होता है कि अगर आपने बहुत दिनों तक, करीब दो तीन महीने तक लगातार इसको घर के अंदर रखा और आप इसको बाहर नहीं ले जा रहे हैं धूप में, मतलब दो तीन घंटे के लिए भी नहीं रख रहे हैं, तो क्या होता है कि नीचे से जो इसकी पत्तियां निकलती हैं ना, वो थोड़े इलोंगेटेड होने लग जाती हैं और नीचे से येलोइश होने लग जाएगी और वो काफ़ी वीक सा दिखता है और पत्तियां उतनी कॉम्पैक्ट नहीं दिखती, लूज सी दिखती हैं। तो इसलिए जब भी कोई भी इंडोर प्लांट हो, चाहे Haworthia या कोई भी हो, और उनको आपको दूसरे जो प्लांट हैं उनको आपको वीक में कम से कम एक दिन रखना होता है, चाहे आफ्टरनून की धूप में चार से पाँच घंटे के लिए या कम से कम तीन घंटे के लिए। लेकिन जो ये Haworthia का प्लांट है इसको आप पंद्रह या एक महीने में एक बार तो बाहर रखें ही धूप में, तब ये बहुत अच्छे से सर्वाइव करेगा। और बिल्कुल अंधेरे में ना रखें, ऐसी जगह पे रखें जहाँ पे ब्राइट लाइट आती हो। ब्राइट लाइट का मतलब जहाँ पे आप बैठे और बिना किसी ट्यूब लाइट या बल्ब जलाए आप कोई भी बुक पढ़ पाएँ। तो देखिए मैंने सारे प्लांट्स को इसमें अभी लगा दिया है और मैं इसमें वाटरिंग कर रही हूँ, कोशिश कर रही हूँ कि रूट्स में ही पानी डालूँ, लेकिन थोड़ा-थोड़ा इस पे भी जा रहा है। तो आ, मैं पूरा श्योर करूँगी कि पानी उसमें ना रुके। इसको मैं थोड़ी देर ऐसे रखूँगी थोड़ा कि सब सूख जाए पानी इसमें से। और सारी पत्तियाँ जो मैंने अभी निकाली थी उन सबको भी मैं साइड में लगा देती हूँ। काफ़ी टाइम लगता है पत्तियों से प्लांट बनने में, लेकिन बन जाता है। तो उसको मैं लगा के छोड़ भूल जाऊँगी कि हाँ इसमें प्लांट मतलब पत्तियाँ लगाई हैं प्लांट्स के लिए, वो अपने टाइम से धीरे-धीरे करके ग्रो कर जाएगा। और मेरे ये सारे प्लांट हैं एक पॉट में आ गए तो अभी केयर भी इनकी अच्छे से हो पाएगी और <clears throat> इनको मैं बचा के रख भी पाऊँगी ठीक से। अलग-अलग पॉट होने पे कई बार आप कोई छुप जाता है किसी बड़े प्लांट के नीचे या कहीं पे, तो उनको पानी डालना भी भूल जाते हैं हम। तो ये ज़्यादा इजी हो गया मेरे लिए कि सबको मैंने एक साथ रख दिया है। तो अच्छे से इनकी वाटरिंग करनी है और फिर मैं इनको अभी डायरेक्ट धूप वाली जगह से हटा के ठीक जगह पे रखने वाली हूँ जहाँ पे डायरेक्ट धूप नहीं आती है, गर्मियों भर एटलीस्ट। तो ये देखिए ये मेरे प्लांट्स लग के तैयार हो गए हैं। तो उम्मीद है आपको ये अच्छे लग रहे होंगे। So thanks for watching, see you next video, bye bye, take care, happy gardening.